तो दोस्तों अगर आपके पास है infinix smart 8 फ़ोन जैसा कि आप देख पा रहे हो, और इस फ़ोन में दोस्तों अगर आपका डाटा बहुत ही जल्दी ख़त्म हो जाता है, data saver को ऑन करना चाहते हो तो कैसे करोगे? मैं ये नहीं कहता हूँ कि आपका बिल्कुल डाटा यूज नहीं होगा, ख़त्म नहीं होगा, लेकिन काफ़ी हद तक दोस्तों आपका डाटा बचेगा। तो इसके लिए करना क्या है, सिंपली आप नोटिफिकेशन पैनल को नीचे को करोगे और यहाँ पर देखोगे data saver का ऑप्शन मिलेगा, नहीं मिलता है तो कोने में थ्री डॉट यहाँ पर क्लिक करना है, एडिट शॉर्टकट स्विच यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर देखोगे बहुत सी एप्लीकेशन मिलेंगी, ठीक है। अब दोस्तों data saver यहाँ पे देखोगे, ये रहा data saver आपको दिख रहा होगा। तो ये data saver को इस प्रकार से लॉन्ग प्रेस दबा के रखोगे, ऊपर को लाओगे, इस प्रकार से ऊपर आ जाएगा। अब दोस्तों इस प्रकार से बैक आओगे, यहाँ पे data saver आ जाएगा। अब इस पर फिर से दबा के आपको रखना है। अब यहाँ पे ये सेटिंग आ जाएगी। data saver को आपको सिंपली इस प्रकार से ऑन करना है और ऑन करने के बाद में अब दोस्तों यहाँ पे करना क्या है, अनरेस्ट्रिक्टेड डाटा का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। आपको लगता है कोई ऐसी एप्लीकेशन जो बैकग्राउंड में ज़्यादा डाटा यूज करती है तो उन्हें चूज़ भी कर सकते हो, जैसे क्रोम ब्राउज़र हो गया, फेसबुक हो गया, इंस्टाग्राम, कुछ दो तीन एप्लीकेशन आप ले सकते हो, ठीक है। अब ये जितना यूज करोगे उतना ही डाटा यूज होगा, बैकग्राउंड का डाटा बंद हो जाएगा, बेफालतू का डाटा यूज नहीं होगा। इस प्रकार से आपका काफ़ी हद तक डाटा बचेगा, ठीक है। तो इस प्रकार से data saver को ऑन कर पाओगे, डाटा बचा पाओगे। यहाँ पे होगा क्या, जैसे आपका ये data saver on रहेगा, ठीक है, लेकिन हॉट स्टॉप आपका ओपन नहीं होगा। किसी को वाईफाई से अगर आप डाटा दोगे तो वो नहीं दे पाओगे, क्योंकि data saver का मतलब ही होता है डाटा बचाना। तो अगर डाटा आप किसी को देना चाहते हो तो सेफ यानी बचेगा नहीं। तो आप इसको यहीं से सेटिंग वो हो गई आपकी, अब यहीं से बंद कर लीजिएगा, हॉट स्टॉप यूज कर लीजिएगा, उसके बाद में फिर data saver on कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि वो मेन सेटिंग होती है, सेटिंग वहीं से होंगी, ठीक है।